जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 16 जुलाई गुप्त नवरात्रि के समापन वाले दिन 10 महाविद्या का ये एक उपाय करना ज़िंदगी भर आपके सारे काम होंगे। कभी जीवन में आपका कोई भी काम रुक नहीं सकता यदि आप एक बार ये उपाय करेंगे जो 10 महाविद्याओं का मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताने जा रही हूँ। तो जैसे कि भक्तों, आप सभी को पता है 6 जुलाई से माता के गुप्त नवरात्रों के दिन शुरू होने वाले हैं। 6 जुलाई का पहला दिन है गुप्त नवरात्रि का और सभी भक्त इन दिन का बहुत ज़्यादा इंतज़ार करते हैं कि कब ये दिन आए, कब हम माता की पूजा पाठ साधना आराधना करें। लेकिन जो लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं उन्हीं लोगों के लिए आज मैं एक छोटा सा उपाय लेके आई हूँ, जो आपको अपने घर भी करना है और अपने घर से बाहर भी करना है। मतलब घर पे आपको मेन तरीके से करना है और बाहर आपको कुछ चीज़ है जो रख के आनी है। इससे क्या होगा कि मान लीजिए ज़िंदगी भर आप अगर गरीबी में हैं, आपके घर में हर चीज़ की दिक्कतें, परेशानी है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, कुछ भी आपके जीवन में अगर दिक्कतें चल रही हैं तो इस उपाय को करने से सब कुछ तुरंत ख़त्म होगी और आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे जैसे मैं आपको उपाय बताऊंगी वैसे वैसे बस आपको करना है। मतलब ज़िंदगी भर अगर आप अपने देवी देवता भगवान से कुछ मांगेंगे भी नहीं ना, अगर आपके मन में भी कुछ चलेगा कि हाँ आज मेरे को ये चाहिए या वो चाहिए, तो वो आपको तुरंत मिलेगा, उसमें आपके कोई भी रुकावट नहीं आएगी, तुरंत मिलेगा। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए भक्तों, ये उपाय काली माँ के भक्त हों चाहे फिर किसी भी देवी के भक्त हों, 10 महाविद्याओं के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, अगर नहीं भी जानते हैं तो नीचे कमेंट कर देना और मैं आपको उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगी। वैसे मुझे पूरा पता है कि आप 10 महाविद्याओं के बारे में जानते हैं। तो जैसे कि गुप्त नवरात्रों के जो दिन होते हैं वो 10 महाविद्याओं का ही पूजन उस दिन में किया जाता है। जैसे चैत के नवरात्रे होते हैं और सर्दीय नवरात्रे होते हैं, तो इनमें क्या होता है कि 9 दिन होते हैं। 9 दिन हम लोग माँ दुर्गा के नौवें दिन की, मतलब दुर्गा माता की 9 दिन तक लगातार पूजा पाठ करते हैं, अपने घर में माता के व्रत करते हैं, ठीक है। और ये जो गुप्त नवरात्रे होते हैं इसमें क्या होता है कि 10 महाविद्याओं के दिन होते हैं और 10 महाविद्याओं का पूजन इस दिनों में किया जाता है।
तो ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि काली माता या आपकी देवी जिसका आप पूजन कर रहे हैं, जिसकी आप मान्यता कर रहे हैं, वो आपके सारे काम करे, तो आपको क्या करना है, ये उपाय कर लेना है। और ये उपाय काली माँ के अनेक देवी भक्तों को करना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि मेरी ज़िंदगी बदले, मुझे सफलता मिले, जिस चीज़ में मैं जाना चाहता हूँ वो मुझे हासिल हो, जो चीज़ मैं पाना चाहता हूँ इस कलयुग में वो मुझे मिले, तो आपको ये कार्य करना पड़ेगा। चाहे आप कैसे भी करो लेकिन करना पड़ेगा। और आपको करना क्या है, बस छोटा सा उपाय है, ज़्यादा कोई कठिनाई नहीं है, इसमें कोई आपका पैसा नहीं खर्च होगा। तो मैं आपको सब कुछ बता देती हूँ, ध्यान से सुन लो। अगर चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर देना और काली माता के अनेक देवी भक्तों तक इस वीडियो को आपको पहुँचाना है। क्यों पहुँचाना है? ताकि इस चीज़ की जानकारी सभी भक्तों को मिले और सभी भक्त इस उपाय को कर सकें। तो जैसे कि गुप्त नवरात्रि का लास्ट दिन सोलह तारीख का है, ठीक है, छः तारीख से उनकी शुरुआत होगी और सोलह तारीख को उनका समापन होगा। आपको क्या करना है, एक सूखा गोला लेना है, ठीक है। सूखे गोले के साथ दूसरी चीज़ में आपको एक गोबर का उपला ले लेना है, जो कंडा भी कहा जाता है जिसे, ठीक है। उसके साथ तीसरी चीज़ में आपको पांच मट्टी के दिए लेने हैं। चौथी चीज़ में एक आपको नींबू लेना है। पांचवी चीज़ में आपको एक ले लेना है काला कपड़ा, ठीक है। और काला कपड़ा आपको ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, छोटा सा ही चाहिए। समझ लेना कि एक नींबू उसके अंदर पूरी तरीके से आ जाए, पूरा ढक जाए, इस तरीके से आपको काला कपड़ा चाहिए इतने साइज का, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, जो कंडे आपने लिए है उपला, उसको आपको हवन कुंड में रखना है, जिसमें आप माता काली को अपने घर में भोग लगाते हैं। उसी चीज़ के अंदर आपको उपले को, कंडे को तोड़ तोड़ के उसके छोटे छोटे टुकड़े बना के आपको उसे उसमें रख देना है। उसमें रखने के बाद तीन से चार कपूर आपको बीच में रख देने हैं कंडों के ऊपर। कपूर को जला देना। जैसे ही कपूर को जलाओगे अग्यारी बनने लगेगी, कंडों पे आग लगने लगेगी। उसके ऊपर आप थोड़ा थोड़ा सा सरसों का तेल डालते रहेंगे बीच बीच में भी, ताकि अग्यारी भुजे ना, जलती रहे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले माता को सूखे गोले की भेंट चढ़ा देनी है, दस महाविद्याओं का नाम लेके, ठीक है। यहाँ आपको काली माँ का, दुर्गा माँ का किसी का नाम नहीं लेना है, सिर्फ दस महाविद्या का लेना है। अगर दस महाविद्या का नाम भी नहीं पता आपको तो ऐसे ही बोल देना, हे माँ दस महाविद्या, ये आपका रूखा सूखा भोग, इसे मंजूर कीजिए और महामाई मुझे ऐसी शक्ति दीजिए कि ज़िंदगी भर मुझे कुछ करने की ज़रूरत ना पड़े, मेरे हर काम सफल हो, कभी जीवन में कोई काम ना रुके, ठीक है। इस तरीके से आप बोल देना। सबसे पहले जब आप माता को सूखे गोले की भेंट देंगे तो उसके बाद आपको पाँच बतासे और दस लौंग दे देना है भोग में। फिर नींबू और जायफल, ये सब चीज़ें आपको माता को चढ़ा देनी है। जब ये कार्य आप लोग सुबह कर लेंगे, सुबह उठ के करना पड़ेगा आपको इस कार्य को, जैसे कि सोलह तारीख को सुबह उठ के।
पूजा वूजा करने के बाद तुरंत इस कार्य को करेंगे। फिर उसके बाद क्या करना है, पांच मट्टी के जो दिए आपने लिए हैं, इनको रुई की बाती बना के सरसों के तेल से आपको इसके अंदर डालना है और रुई की बाती से जला देना है। जला के अपने घर की चौखटों पे रख देना है। आपके घर में तीन दो जितने भी कमरे हैं सभी चौखट पे पांच दिए आपको रख देने हैं एक एक करके, ठीक है। अगर मान लीजिए आपका एक ही घर है नीचे का या ऊपर का फ्लोर, तो आप अपने घर की चौखट पे पांचों दियों को एक साथ रख दो, ठीक है। उसके बाद आपका ये काम सफल हुआ। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने नींबू लिया है अपने ऊपर से सात बार इसे उतार के काले कपड़े में बांध के माता काली का मंत्र बोलते हुए तीन बार मंत्र बोलना है। ओम नमो नमो महाकाली, इंद्र की बेटी ब्रह्मा की साली, पीती भर भर रक्त की प्याली, तेरा बचन न जाए खाली, दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे शिव पार्वती की, ठीक है। ये मंत्र तीन बार बोल के अपने घर से कहीं भी बाहर इसे जंगल में रख के आ जाना और ज़िंदगी भर देख लो कि आपके जीवन ऐसे बदलेगा जैसे कि एक गरीब इंसान होता है एकदम से ऊंचा उठता है, ऐसे ही आपका जीवन बदलेगा और हर काम आपके सफल होंगे। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहे आप और आप लोगों का परिवार।